तो भाई लोग, क्या हालचाल? तो जैसा कि तुम लोग जानते हो अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे बढ़िया सी सेल लग रखी है और आज लाइक तुम्हारे लिए उस सेल में से बढ़िया बढ़िया चुन चुन के गेमिंग लैपटॉप्स निकाल के लेकर आया हूँ। पचास हज़ार से शुरू करेंगे और एक लाख के ऊपर तक जाएँगे जितने भी बढ़िया बढ़िया गेमिंग लैपटॉप जो मेरे को सही लगे वो तुम्हारे सामने आज मैं रखने वाला हूँ। और पसंद आती है video please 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 like ज़रूर कर देना क्योंकि बहुत मेहनत लगी है तुम्हारे लिए सारे लैपटॉप इकट्ठे करते करते। और ऐसा बढ़िया बढ़िया कंटेंट तुम और देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। और कोई भी लैपटॉप से रिगार्डिंग डाउट वगैरह हो या किसी भी लैपटॉप को लेकर कंफ्यूज हो कि ये लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे आओ, दोस्ती आगे बढ़ाओ वाला सीन है। बाकी कोई भी डाउट हो तो तुम कमेंट सेक्शन में भी आ सकते हो और भाई कमेंट कर देना, एल्गोरिथम बढ़िया चढ़ेगा, व्यूज़ चाहिए अच्छा करके, ठीक है। तो without wasting any more time आज का कार्यक्रम शुरू कर लेते हैं। तो भाई बात करते हैं पचास से साठ हज़ार के बजट की। तो फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड के रेंज में पहला जो लैपटॉप मेरे को सही लगा वो था लेनोवो का आइडिया पैड गेमिंग थ्री, जो कि Ryzen five fifty six hundred H और G T X sixteen fifty के साथ आता है। प्रोसेसर अपना छः कोर बारह थ्रेड वाला काफ़ी डिसेंट प्रोसेसर है, काफ़ी सही परफॉर्मेंस दे देता है। आठ जी बी की रैम तुमको देखने को मिल जाएगी, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिल जाएगी और वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का एक बेसिक सा one forty five percent N T S C वाली डिस्प्ले तुमको देखने को मिल जाएगी। और इस लैपटॉप का प्राइस है forty nine thousand nine hundred ninety, वही पचास हज़ार रुपये। और पचास हज़ार रुपये के हिसाब से ये लैपटॉप काफ़ी सही है। बाकी तुम दो हज़ार रुपये की अलग से बाद में रैम अपग्रेड कर सकते हो, फिफ्टी टू थाउजेंड रुपये तुम्हारे टोटल लगेंगे और बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस तुमको देखने को मिल जाएगी। तुम्हारे बेसिक नीड्स और टेन एट्टी पी की वीडियो एडिटिंग तुम अच्छी खासी कर पाओगे और कैजुअल गेमिंग करनी हो वो भी तुम अच्छे से कर पाओगे। तो येस, बहुत सही लैपटॉप तुमको बहुत सही बजट में मिल रहा है और तुम्हारा पचास हज़ार रुपये तक का बजट है तो यार बिल्कुल इस लैपटॉप को तुम ले सकते हो। बाकी अगला लैपटॉप है अपना पचास से साठ हज़ार में Acer Nitro 5। अब ये आता है अपने i five eleven four hundred H के साथ, ये भी छः कोर बारह थ्रेड वाला है और ये G T X sixteen fifty वही अपने सोलह पचास के साथ आता है। इसका आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट भी है, सोलह जी बी रैम वाला वेरिएंट भी है। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी तुमको देखने को मिल जाएगी और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की बेसिक सी forty five percent N T S C वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। अब मैं सजेस्ट करूँगा कि तुम इस लैपटॉप का सोलह जी बी रैम वाला वेरिएंट लो। ऐसा क्यों? क्योंकि भाई आठ जी बी रैम वाला तुम अगर वेरिएंट ले लेते हो, क्योंकि दोनों में सिर्फ कितना दो हज़ार रुपये का फ़र्क है, ठीक है। अब तुम आठ जी बी रैम वाला अगर वेरिएंट लेते हो तो वो तुमको फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का पड़ेगा। अब तुम सोच रहे हो मैं बाद में कभी अपग्रेड कर लूँगा, तो एसर में ना रैम अपग्रेड के बहुत चोचले होते हैं, तुम खुद से लिड खोल के रैम अपग्रेड कर नहीं सकते, वारंटी वॉइड हो जाएगी। बाकी सर्विस सेंटर लेके जाओगे तो रैम लगाने के अलग पैसे लेगा, रैम के अलग पैसे लेगा, तो थोड़ा ना मतलब लंबा सीन हो जाता है इसमें। तो इसीलिए कह रहा हूँ दो हज़ार रुपये का ही फ़र्क है और साठ हज़ार का तुमको पूरा पूरा का पड़ जाएगा सोलह जी बी रैम वाला वेरिएंट। तो मैं तुमको कहूँगा कि सोलह जी बी रैम वाला वेरिएंट ही लो, ठीक है।
बजट बढ़ाया जाए, बात करते हैं साठ से सत्तर हज़ार के बीच की, ठीक है। साठ से सत्तर हज़ार में मेरे को इतने कुछ खास लैपटॉप तो देखने को मिले नहीं। मेरे को इसमें Lenovo IdeaPad Gaming 3 मिला, Ryzen 5 5600H और RTX 3050 वाला। बाकी पूरी स्पेसिफिकेशंस वही है, आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह G B S S D, one twenty hertz का डिस्प्ले, और इसका प्राइस है सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़। अब इसमें मैं तुमको कि एक सजेशन दूंगा, रैम अपग्रेड कर लेना, दो हज़ार रुपये की आएगी एक्स्ट्रा आठ जी बी की रैम, और लिटरली बता रहा हूँ लैपटॉप काफ़ी सही परफॉर्मेंस दे देगा तुमको। आर टी एक्स 3050 है तो येस काफ़ी सही गेमिंग तुमको करा देगा इस बजट में। और दूसरा भी मेरे को मिला Lenovo IdeaPad Gaming 3 ही, लेकिन ये Ryzen 7 5800H और आर टी एक्स 3050 वाला था। आठ जी बी की रैम इसके अंदर भी है और वही वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का पैनल है, और ये है सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ का। तो तुम इसमें भी दो हज़ार रुपये लगा के रैम अपग्रेड करवा लोगे लेने के बाद, तो ये तुमको सत्तर हज़ार रुपये तक का पड़ जाएगा। और येस काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा, तुम इसमें अपनी आराम से फोर के एडिटिंग कर पाओगे, लाइक कोई दिक्कत तुमको नहीं आई पे आएगी, और अच्छी खासी गेमिंग भी ये तुमको करा देगा क्योंकि 3050 है इसका। और हाँ, इसका जो 3050 है वो एट्टी what, eighty five watt वाला है, ठीक है। बजट को बढ़ाते हैं, सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच की बात करते हैं, ठीक है। तो सेवेंटी टू एट्टी थाउजेंड में मेरे को दो काफ़ी अच्छे लैपटॉप्स मिले। एक तो है अपना आसूस का TUF Dash F15, जो कि आई फाइव ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच के साथ आता है। ये एक आठ कोर बारह थ्रेड वाला लाइक प्रोसेसर है, जिसमें आपको चार परफॉर्मेंस कोर और चार एफिशिएंसी कोर्स देखने को मिल जाएंगे। बाकी आर टी एक्स का 3050 इसमें आपको देखने को मिलेगा सेवेंटी फाइव वॉट की टी जी पी वाला। सोलह जी बी की D D R five RAM देखने को मिलती है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है, हमको D D R five RAM देखने को मिल रही है। पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिलेगी और मक स्विच भी इसके अंदर हमको देखने को मिलेगा, तो येस ये काफ़ी अच्छी बात है। और वही one forty four hertz, one forty four hertz का forty five percent N T S C वाली बेसिक से डिस्प्ले, प्लस इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, टॉप प्लेट आपको एल्यूमिनियम की देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये लैपटॉप काफ़ी सही आपको पैकेज दे रहा है, काफ़ी सही प्राइस पॉइंट में। इस लैपटॉप का प्राइस है सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो आप इस लैपटॉप की तरफ बिल्कुल जा सकते हो और इस लैपटॉप का एक बढ़िया करके डेडिकेटेड रिव्यू भी चैनल पे आने वाला है। और अगला लैपटॉप जो मेरे को देखने को मिला वो मिला मेरे को लेनोवो का IdeaPad Gaming 3i 2022 वाला, जो कि आई फाइव ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच के साथ ही आता है और आर टी एक्स 3050 के साथ आता है। अब टफ डैश का जो 3050 था वो सेवेंटी फाइव वाट वाला था, इसका एटी फाइव वाट है, लेकिन इसमें आपको सोलह जी बी की D D R four RAM मिलती है, तो उसमें आपको D D R five RAM देखने को मिलती है, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी और वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले। तो मैं आपको कहूँगा कि आप IdeaPad Gaming 3i की जगह आप आसूस टफ की तरफ ही जाओ, क्योंकि उसमें आपको मक्सूस भी मिलता है, D D R five RAM भी देखने को मिलती है और आपको एक अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी भी देखने को मिल जाती है। स्टिल अगर आपको IdeaPad Gaming 3 पसंद है तो आप इसकी तरफ भी जा सकते हो, दोनों ही लैपटॉप काफ़ी सही हैं। अगर हम अपना बजट इंक्रीज़ करें और जाएं अस्सी से नब्बे हज़ार की तरफ, तो अस्सी से नब्बे हज़ार में मेरे को मतलब ठीक ठाक लैपटॉप देखने को मिल गए हैं।
तो पहला मेरे को देखने को मिला टफ का ए फिफ्टीन जो कि Ryzen seven fifty eight hundred H के साथ आता है। R T X thirty sixty आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा नाइन्टी फाइव वॉट वाला। तो यस, अगर आप नब्बे हज़ार के अंडर एक R T X thirty sixty वाला लैपटॉप ढूंढ रहे हो तो यस आप इसकी तरफ जा सकते हो। सोलह जी बी की रैम, पाँच सौ बारह G B S S D, one forty four hertz का बेसिक सा डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगा और इसका प्राइस है एट्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। बात करते हैं अगले लैपटॉप की, तो टफ डैश एफ फिफ्टीन ही है, लेकिन ये आई सेवन वाला वेरिएंट है, I seven twelve six fifty H, बाकी सारी स्पेसिफिकेशन सेम है, ठीक है। अब थोड़ा सा और अगर हम बजट बढ़ा लें तो हमको नब्बे हज़ार से एक लाख के बीच के अंदर कौन से लैपटॉप देखने को मिल जाते हैं। पहला तो हमको देखने को मिल जाता है स्ट्रिक्स का जी फिफ्टीन, जो कि Ryzen seven sixty eight hundred H के साथ आता है, सिक्स थाउजेंड सीरीज़ है, पावर एफिशिएंट है और लाइक काफ़ी मतलब थर्मल्स काफ़ी अच्छे मैनेज हो जाते हैं राइजन सिक्स थाउजेंड सीरीज़ के जितने भी प्रोसेसर्स हैं, क्योंकि ये कम हीट जनरेट करते हैं। थर्टी फिफ्टी आपको मिल जाएगा नाइन्टी फाइव वॉट वाला, डी डी आर फाइव की सोलह जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी आपको देखने को मिल जाएगी, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की एक डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, मक स्विच देखने को मिल जाएगा, अच्छी खासी बिल्ड मिल जाएगी। और येस, अगर आप आर जी बी के लाइक बहुत बड़े फ़ैन हैं तो आपको इस लैपटॉप में इतनी आर जी बी देखने को मिलेगी कि आप नशे कर सकते हो अच्छी खासे। बाकी इस लैपटॉप का जो प्राइस है वो है नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। दूसरा लैपटॉप मेरे को दिखा एच पी का विक्टस, जो कि Ryzen seven sixty eight hundred H के साथ आपको R T X thirty sixty offer करता है, सोलह जी बी की D D R four RAM और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी। लेकिन इसकी डिस्प्ले जो है वो काफ़ी अच्छी है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की hundred percent S R G B display है। तो अगर आप एक ऐसा लैपटॉप ढूंढ रहे हो अंडर वन लाख जिसमें आपको एक काफ़ी सही प्रोसेसर मिल जाए और एक काफ़ी सही जी पी यू मिल जाए जिसमें आपको लाइक कलर एक्यूरेट वर्क भी करना है, गेमिंग भी करनी है, तो आप इस लैपटॉप की तरफ जा सकते हो, क्योंकि आपको आठ कोर सोलह थ्रेड का जी पी यू मिल रहा है, फोर के वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, R T X thirty sixty मिल रहा है तो थ्री डी मॉडलिंग भी कर सकते हो, सोलह जी बी की रैम तो है ही। तो ये लैपटॉप काफ़ी सही लैपटॉप बन जाता है, बस आपको हल्का बहुत बिल्ड क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है क्योंकि ये रिसाइकल्ड प्लास्टिक से बना होता है। बाकी आपको इस लैपटॉप में कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम एक लाख प्लस जाएँ ना, तो यार देखो एक लाख प्लस में काफ़ी सारा लैपटॉप है, मैं सारे तो कवर कर नहीं सकता हूँ, ये आपकी पर्सनल प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है। तो मैंने जो दो लैपटॉप मेरे को सही लगे मैं वो आपको बता देता हूँ। एक तो मेरे को टफ एफ फिफ्टीन लगा, I seven twelve seven hundred H और R T X thirty sixty वाला, जो कि सोलह जी बी की D D R five RAM के साथ आता है। एक टी बी की एस एस डी आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी इसके अंदर आपको मक स्विच देखने को मिल जाएगा। इसका बिल्ड काफ़ी अच्छा है और hundred percent S R G B display three hundred hertz वाली। तो भाई ई स्पोर्ट्स के दीवाने हो, कलर एक्यूरेट वर्क करना है तो ये डिस्प्ले काफ़ी सही है। इस लैपटॉप का जो प्राइस है वो है एक लाख सत्रह हज़ार रुपये। तो यार इस लैपटॉप की तरफ आप बिल्कुल जा सकते हो। दूसरा मेरे को लगा लीजन फाइव काफ़ी सही मिल रहा था, Ryzen seven fifty eight hundred H के साथ R T X thirty sixty जो कि वन थर्टी वॉट वाला था।
सोलह जी बी की D D R four RAM, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी, आपको इसके अंदर मक स्विच भी देखने को मिल जाता है और एक W Q H D panel देखने को मिल जाता है hundred percent S R G B और वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज़ के डिस्प्ले के साथ। अब और भी काफ़ी सारे लैपटॉप्स हैं। इस लैपटॉप का प्राइस आपको देखने को मिलेगा एक लाख आठ हज़ार रुपये। तो यार ये लैपटॉप काफ़ी सही प्राइस में मिल रहा है, आप इसकी तरफ बिल्कुल जा सकते हो। बाकी एक लाख प्लस और भी काफ़ी सारे लैपटॉप है, आप स्पेसिफिकेशंस वाइज आप अपना लैपटॉप पसंद कर सकते हो। कंफर्मेशन अगर आपको लग रहा है कोई डाउट है उस लैपटॉप से रिगार्डिंग, तो ऐसा आप मेरे को इंस्टाग्राम पे आके पूछ सकते हो, क्योंकि एक लाख प्लस में काफ़ी सारे लैपटॉप हैं, मैं कितना ही कवर कर दूंगा एक वीडियो में, ठीक है। तो बस यही था आज की वीडियो में। जितने भी लैपटॉप हैं सबके बेस्ट बाय लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। प्लीज़ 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 उन्हीं लिंक से लेना लैपटॉप्स। अगर लोगे तो भाई अच्छी खासी एफिलिएट अर्निंग हो जाती है, जिससे लैप हम लैपटॉप कंटेंट क्रिएटर्स को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल जाता है। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही था। पसंद आई हो लाइक ज़रूर कर देना, ऐसा बढ़िया बढ़िया कंटेंट और देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।